नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि पोस्ट ऑफिस में आ चुकी है इस साल 2023 की बम्पर भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पोस्ट ऑफिस जीडीएस भर्ती 2023 के बारे में, जिसका नई भर्ती का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दोस्तों ये जो भर्ती है मामूली भर्ती नहीं है, बम्पर भर्ती है इस साल 2023 की, जो कि भारतीय डाक विभाग यानी कि पोस्ट ऑफिस की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों यहां पर जो टोटल पद हैं बत्तीस हजार से अधिक पदों पर यह भर्ती निकाली गई है और केवल मात्र दसवीं कक्षा पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और आवेदन शुरू हो चुके हैं। यहां पर आप देखते हैं अट्ठाईस जुलाई से इसके आवेदन शुरू किए जा रहे हैं, तो अट्ठाईस जुलाई से इसके आवेदन शुरू हो जाएंगे। और इस भर्ती के लिए सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, कौन कौन से विद्यार्थी पात्र होंगे, संपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे। तो दोस्तों अगर आप बिना परीक्षा के एक सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो पोस्ट ऑफिस की इस भर्ती के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। चाहे आप किसी भी राज्य में रहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, हम आपको इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। रोजाना इसी प्रकार सरकारी भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पोस्ट ऑफिस भर्ती 2023 के बारे में, जिसका नई भर्ती का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। 28 जुलाई से इसके आवेदन शुरू किए जा रहे हैं और कक्षा दसवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। टोटल पद यहां पर आप देखते हैं बत्तीस हजार से अधिक पद जारी किए गए हैं, जो कि बिना परीक्षा के सीधी भर्ती है, तो परीक्षा नहीं होने वाली है, बिना परीक्षा के आपको यहां पर नौकरी मिलने वाली है। ऑल इंडिया की भर्ती है। तो चलिए अन्य सभी जानकारी के लिए सीधा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। हमारी जो दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है इंडिया की नंबर वन, वो है Sarkari Today News dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई भर्ती की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो इसे गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। वहीं दूसरी जो वेबसाइट है वो है माई स्मार्टिक्स डॉट कॉम। तो दोस्तों हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इंडिया पोस्ट ऑफिस की नई भर्ती के बारे में, जो कि जीडीएस की नई रिक्रूटमेंट है इस साल 2023 की। तो दोस्तों ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की भर्ती आ चुकी है इंडिया पोस्ट ऑफिस के डिपार्टमेंट से और यहाँ पर जो पद हैं बीपीएम के हैं, एबीपीएम के हैं, डाक सेवक के हैं। तीस हजार छह सौ से अधिक पद हैं और आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सैलरी बारह हजार से उनतीस हजार तीन सौ रुपये महीना मिलेगी। उम्र सीमा जो है अठारह से चालीस साल रखी गई है और आयु सीमा में छूट भी है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ है, एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए फ्री है। पेमेंट सिर्फ आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कक्षा दसवीं पास के लिए भर्ती है, तो अगर आप दसवीं, बारहवीं या स्नातक पास है तो आवेदन जरूर कीजिएगा। और इसके आवेदन जो है अट्ठाईस जुलाई से शुरू किए जा रहे हैं और अगस्त तक इसके आवेदन चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। बाकी सभी जानकारी आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट से भी ले सकते हैं, Sarkari Today News dot com की ऑफिशियल वेबसाइट से। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।